आज एक energy Circle के बारे में बताऊंगी आप लोगों को, और ये energy Circle बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सबको बनाना ही बनाना है। ओके, इसमें हम किन किन चीज़ों की आ, हमने इसमें जगह रखी हुई है और वो चीज़ों क्या शक्तियां हैं जो हमारी wishes को मैनिफेस्ट करने में या फिर हमारी Life से ब्लॉकेजेस को रिमूव करने में हेल्प करेंगे, उनके बारे में भी बताऊंगी, वो भी आपको ध्यान से सुनना है। ठीक है, सबसे पहली बात, इस energy Circle को बना करके लगाना कहाँ पे है तो वो बता दूं, आपके घर का जो ईस्ट का वॉल होगा, ओके, ईस्ट की वॉल पे आप इसको पेस्ट करेंगे। लेकिन हाँ, ये ध्यान रखना है कि जब आप इसको पेस्ट कर दोगे तो वापस से अगर आप सोचोगे कि इसको निकाल करके हम पीछे वापस से अपनी कुछ wishes और ऐड कर दें तो वो नहीं कर सकते। ये वन टाइम एक्टिविटी है, इसलिए बता रही हूँ आपको। आप प्लेन पेपर लेंगे, ठीक है, प्लेन पेपर पे ही आप इसको बनाएंगे। यहाँ पे मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगी। सबसे पहली बात, हम इसमें erawat हाथी का इस्तेमाल करने वाले हैं। erawat हाथी की पावर्स को इसमें हम यहाँ पे लाने वाले हैं Circle के अंदर। ठीक है, एनर्जी सर्कल्स कितने इफेक्टिव होते हैं आप सब अच्छे से जानते होंगे। हमने एक नहीं बहुत सारे एनर्जी सर्कल्स बनाए हैं अभी तक। आज का जो energy Circle है इसमें erawat हाथी है और मान्यता यही है कि जब हम जब समुद्र मंथन हुआ था तब उस समुद्र मंथन में जितने भी रत्न निकले थे उन रत्नों के साथ erawat हाथी भी निकला था। और erawat हाथी के पावर्स इतने हैं कि मान्यता है कि हजार हाथियों की शक्ति एक erawat हाथी में है। इसे आप triple headed elephant के नाम से भी जान सकते हो। आप चाहो तो गूगल में सर्च करना triple headed elephant करके, बहुत सारे उनके इमेजेस आप वहां पे देख सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पे इस वीडियो में देख रहे हो। ओके, नाउ आप लोगों को एक चीज बता दूं कि जब आप ये Circle बनाओगे तो इसके अंदर आप गूगल से ही हो सके तो अगर आप प्रिंट आउट निकाल सकते हो triple headed elephant का तो वो निकाल करके और उसको पेस्ट करके आप इस Circle को बनाओ, ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। अगर इन केस आपके पास कोई गुंजाइश नहीं है कि आप प्रिंटर से प्रिंट आउट निकाल के और यहाँ पे पिक्चर लगा सको, तो आप के लिए सेकंड ऑप्शन मैं बताऊंगी कि आपको क्या करना है, वहाँ पे आप क्या लिखोगे या फिर क्या कर सकते हो जहाँ पे erawat हाथी की पिक्चर्स होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं, कोलंबिया एक ऐसा देश है और उसके आसपास थाईलैंड है और काफ़ी काफ़ी सारे देश हैं जिनमें triple headed elephant के स्टैचूज को अपने घरों में रखा जाता है। ठीक है, वो लोग ये मानते हैं कि triple headed elephant के स्टैचू को रखने से लक आता है, अबंडेंस आता है, प्रॉस्पेरिटी रहती है और बहुत अच्छा रहता है, और जो बहुत सच भी है। ठीक है ना, यहाँ पे आपको एक चीज और बता दूं, हाँ, इस Circle में अगर आप एडिट करोगे, और एडिट तो आप लोग जरूर करोगे, कमेंट्स में जरूर लिखोगे हम ये लिख सकते हैं, हम वो कर सकते हैं, वो कर सकते हैं। जैसे मैं बता रही हूँ, प्लीज रिक्वेस्ट है, वैसे ही कीजिएगा।
लेकिन हाँ, आप लोग ये मत सोचिएगा कि यहाँ पे हम elephant की जगह क्या गणेश जी की पिक्चर यूज कर सकते हैं, तो मैं कहूँगी कि नहीं। ओके, यहाँ पे आपको triple headed elephant ही यूज करना है, आप दोनों शक्तियों को यहाँ पे जोड़िएगा मत। ओके, सो ये ध्यान रखिएगा, गणेश जी के लिए हम कुछ अलग सा एक देखेंगे, कुछ अलग हम Circle क्रिएट करेंगे, लेकिन यहाँ पे जो triple headed elephant है, जिसे हम erawat के नाम से जानते हैं, उसी की पिक्चर को या उसी के नाम को आपको यूज करना है। ओके, नाउ इस Circle को बनाएंगे कैसे वो बताती हूँ आपको। प्लेन पेपर लीजिए, उस प्लेन पेपर में एक बड़ा सा Circle आप ड्रॉ करो, Red कलर का होगा वो Circle, बड़ा सा Red कलर का मार्कर, स्केच पेन जो भी लेना है वो ले लीजिए। आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं मैंने ब्लैक बैकग्राउंड यूज किया है। उसके पीछे कारण ये है कि हम आ, वो थोड़ा प्रोमिनेंट सा नजर आए आप लोगों को, इसलिए सिर्फ, नहीं तो वाइट पेपर ही लेना है। उसके ऊपर आपको Red कलर का ऐसा Circle बनाना है, उसके अंदर जो आप वर्ड लिखोगे, स्विच वर्ड होगा जो बहुत मैजिकल होता है ऑब्वियसली, वो होगा डिवाइन के साइड में आप जो कोड है, ओके, वो कोड लिखोगे जो erawat का कोड है आप मान सकते हो, जो है सिक्स फोर थ्री सिक्स, ठीक है। दोनों तरफ ये नंबर्स रहेंगे। इसके नीचे मंत्र रहेगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो, जो कि गणेश जी का मंत्र है, ओके, वो आप लिखोगे और वो है Vallabham Gajananam Ekdantam, ठीक है, ये लिखोगे। और ये सारे जो भी चीजें आप लिख रहे हो ये इंग्लिश में ही होंगे एज इट इज, इसको आप कन्वर्ट नहीं कर सकते। दूसरी बात, ये कैपिटल लेटर्स में होंगे, स्मॉल लेटर्स में नहीं होंगे, ओके। नाउ बीच में आप erawat हाथी का, अगर जिन लोगों को प्रॉब्लम है कि वो प्रिंट मतलब कहाँ पे ढूंढे, तो आप चाहो तो ये जो मैंने बना के यहाँ पे आप ये लगा रखा है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, आप इसका भी प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। और इसको इसके पीछे जो प्लेन एरिया होगा, जो प्लेन पेपर जो मैं बता रही हूँ कि ये Circle जो बना लिया आपने, ठीक है, इसके पीछे आप फिर अपनी जो भी wishes हैं, जो अभी तक जो चाहिए आपको, wishes भी क्या, जो आपको चाहिए Life में वो लिखना है, ठीक है। सपोज अभी मैं सबसे पहले स्टूडेंट्स को ले लेती हूँ, क्योंकि अभी सबके बोर्ड एग्जाम चल रहे हैं, सब प्रिपेयर कर रहे हैं, सब काफ़ी स्ट्रेसफुल सिचुएशन है उनके लिए, तो वो लिख सकते हैं कि हमारे मार्क्स अच्छे आ जाएं, सेकंड हमारा ये सब्जेक्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए, या फिर कोई पर्टिकुलर परसेंटेज है तो उसके लिए लिख, अपनी चाहतें लिखनी है, प्रेजेंट टेंस नहीं, पास्ट टेंस नहीं, कुछ नहीं, अपनी चाहत, आप चाहते क्या हो, वो सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है। अच्छा, ये चीज़ उनके लिए बहुत इफेक्टिव होने वाली है जो रिलेशनशिप मैनिफेस्ट कर रहे हैं एंड जिनके पेरेंट्स कन्विंस नहीं हो रहे हैं अभी तक, ठीक है, या आपके पेरेंट्स हो या स्पेसिफिक पर्सन के पेरेंट्स हो, दोनों पेरेंट्स को कन्विंस करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वाई? बिकॉज ये जो triple headed elephant आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो erawat आप देख रहे हो, ये यूनिटी का प्रतीक है। ये फैमिली में एक तरह से मैं बोलूँ एकता, एक दूसरे के साथ बहुत बॉन्ड, उसका प्रतीक है ये। और मान्यता ये है कि जिस घर में erawat हाथी की ये प्रतिमा रहती है या फोटो रहती है, उस घर में उस घर के फैमिली मेंबर्स सब एक दूसरे से बहुत जुड़े हुए होते हैं, एक दूसरे के लिए काम कर रहे होते हैं। ओके, सो इसी मान्यता के साथ आपको जो रिलेशनशिप इश्यूज हैं जिनके सपोज़ मेरे पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, मेरे पेरेंट्स मान जाएं, या फिर मेरे स्पेसिफिक पेरेंट्स पर्सन के पेरेंट्स मान जाएं, हाँ आप कर दें, मेरी शादी मेरे पर्सन से हो जाए, ये सारी चीज़ें अपनी लिख सकते हो। जॉब नहीं मिल रही है तो मुझे जॉब मिल जाए, वीज़ा के लिए जो लोग परेशान हैं वो लिख सकते हैं, कोर्ट केस जिनके चल रहे हैं वो अपने वो चीज़ें लिख सकते हो, हेल्थ के लिए लिख सकते हो। मतलब कहने का है कि सारी wishes आप लिख सकते हो ऐसे जैसे आप चाह क्या रहे हो, ठीक है। वन टू थ्री फोर करके इस पेपर के पीछे, ओके। सो अब क्या करना है आपको, जब आपने सारी चीज़ें लिख ली, अच्छा उन लोगों के लिए जो प्रिंट आउट नहीं निकाल सकते हैं वो सिंपल सा आप ये वाली वीडियो देखिए, इसमें आपको दिखेगा ये मैंने जो बनाया है सिंपल, आप थोड़ा और क्रिएटिव कर सकते हो, उसको साफ साफ बना सकते हो। आ, मैंने आ, जैसे भी बनाया है इस तरह से आप भी बना सकते हैं। एंड जहाँ पे elephant की पिक्चर लगानी है, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं है कि हम पिक्चर निकाल सकें, प्रिंटर नहीं है कि हम प्रिंट आउट निकाल सकें, तो आप क्या करोगे, सिंपल वहां पे erawat लिखोगे, A I R A W A T, Airavat, Airavat हाथी का नाम लिखोगे कैपिटल लेटर में अगेन, हम्म। और फिर इस पेपर के पेपर को पलट के जो पीछे का प्लेन एरिया है उसके ऊपर अपनी सारी wishes जो जो आपको चाहिए वो लिखोगे, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इसको अपने घर के ईस्ट के वॉल पे, लॉबी का एरिया हो, ड्राइंग रूम का हो, रूम का हो, कोई भी जगह हो, आप वहां की सिर्फ वॉल ईस्ट होनी चाहिए, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। ईस्ट की वॉल पे आप इसको पेस्ट कर देंगे। आप देख रहे होंगे जैसे मेरा जो पीछे का एरिया वॉल है वो ईस्ट है, तो ईस्ट की तरफ ये पेपर पेस्ट हो जाएगा, लिखा हुआ कंटेंट आगे रहेगा, सॉरी लिखा हुआ मतलब ये energy Circle जो दिख रहा है ये आगे रहेगा और जो wishes आपने लिखी हैं वो वॉल पे पेस्ट हो जाएंगी, ओके। इसके पीछे कुछ रीजंस हैं जो मैं यहाँ पे वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। सिंपल आपको करना इतना है, ओके। इसके बाद रोजाना डेली की एक्टिविटी आप रख सकते हो कि आप इसको जो ये ट्रिपल हेडेड अगर आपने लगा रखा है elephant तो उसको ज़रूर देखो। और ये Circle में जब इतनी चीज़ें आप लिख देते हो, कर देते हो, तो ये एक मैग्नेट टाइप में बन जाता है, एक ऐसा केंद्र बिंदु बन जाता है जो यूनिवर्स की शक्तियों को अट्रैक्ट करता है। और इतनी अ, असीम शक्ति वाली चीज़ों को जब आपने इसमें पुट किया हुआ है तो आप सोच सकते हो। और इसका प्रतीक है एक्चुअली जितने भी ऑब्स्टेकल्स होते हैं ना, जितनी भी रुकावटें होती हैं Life में, उन सबको ख़त्म करना, उन सबको बिल्कुल एकदम से एलिमिनेट कर देना चीज़ों को, और चीज़ें फिर आपके अकॉर्डिंग काम करने लगती हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। बिजनेस वाले लोग अपने अपने यस ऑफिस में या बिजनेस एरियाज में ज़रूर लगाइए इसको, आप इसका बेनिफिट देखोगे, ओके। एंड इसके साथ साथ यस हाँ, इसकी चैंटिंग जो मंत्र है नीचे Vallabham Gajananam Ekdantam, जब भी आप इस Circle को देखते हैं अपने घर में या जहाँ पे भी आप देखते हैं तो आप इसको देख करके इस मंत्र को चैंट कर सकते हो, जितनी भी बारी करना है कर सकते हो। अगर आप पूरे डेडिकेशन से करना चाहते हो तो यस आप 108 बार रुद्राक्ष की माला से कर सकते हैं इसको चैंट, ठीक है। आप आप देखोगे अपनी Life में चेंजेस इसके। मैं अभी यहाँ पे कितना आपको मैं अश्योरिटी दूं कि ये होगा वो होगा, बेस्ट है कि आप ट्राई करके देखो, एक बार करो। लेकिन हाँ, ट्राई ये नहीं कि हाँ हम देख रहे हैं क्या होगा नहीं होगा, ना ना ना, जब करना भी है तो पूरे विश्वास के साथ, पूरी श्रद्धा के साथ। ओके, सारी चीज़ बिलीफ के ऊपर है, सिर्फ ऐसे नहीं कि कुछ होता नहीं है, लगा दिया है बस देखते हैं क्या होता है, फिर कभी नहीं कुछ होगा। आपके विश्वास की जो डोर है वो बहुत पक्की होनी चाहिए, बहुत, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ एक चीज़ और ध्यान रखने वाली बात है कि आप जब इस energy Circle को बना रहे हैं तो रेस्ट्रिक्शंस क्या क्या हैं। पीरियड्स में कोई रेस्ट्रिक्शन है? कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं, आप आराम से बना सकते हो। कब बनाना है? कभी भी बना सकते हो। इस पेपर के पीछे जितनी चीज़ें लिख दी हैं, जब वो पूरी हो जाएंगी तो क्या इसको डिस्पोज कर देना है? अगर आपको लगता है कि इसके पीछे लिखी हुई हर बात पूरी हो गई है तो आप इसको डिस्पोज करके नया बना सकते हो। ओके, इसको क्या हम अपने बुक में रख सकते हैं छुपा करके, क्योंकि बाहर कोई देख लेगा? नहीं, अगर बुक में रखने की बात है तो आप मत बनाओ इसको, ठीक है। फिर कोई और energy Circle हम बनाएंगे जो आप अपने जर्नल में बना सकते हैं, बुक्स में रख सकते हैं। बट क्योंकि इसमें शक्तियाँ इतनी ज़्यादा हैं, ज़्यादा हैं, तो खुला होना ज़रूरी है ताकि ये यूनिवर्स की जितनी भी वाइब्रेशंस हैं उनको अट्रैक्ट कर पाए। तो मेरा सिर्फ यही सजेशन है कि आप इसको अगर बना रहे हैं तो प्लीज़ इसको वॉल पे स्टिक करिए। अगर वॉल पे नहीं कर पा रहे हैं, सपोज आपको लगता है वॉल ख़राब हो जाएगी, हम वॉल पे नहीं चिपका सकते, आप कोई अगर कोई मिरर है उसके उस आपका कोई अलमीरा है उस पर लगा सकते हो, अगर आप चाहो कि कोई सीनरी है उस पर आप पेस्ट कर सकते हो, जैसे भी होगा ये लगेगा तो ईस्ट की वॉल पे ही, ओके, तो तभी ये बेनिफिशियल होगा। सो I hope चीज़ें क्लियर हैं। इस energy Circle को बनाइए आप लोग एंड जस्ट uh, क्या बोलूँ मैं, wait for miracles, that's it. So that's all, thank you so much and God bless you all.